हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sonu online Guru में। आज मैं आप लोगों को एक छोटी सी चिड़िया की छोटी सी कहानी सुनाता हूँ। ये कहानी हम सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। हमारे समाज में ऐसी घटनाएँ हम सभी लोगों के साथ होती रहती हैं। तो आइए जानते हैं। इससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हमारे चैनल पर ऐसी इंपॉर्टेंट और अच्छी जानकारियाँ हमेशा मिलती रहती हैं। एक बार की बात है, एक घर में आग लग गई। घर में से सभी लोगों को निकाला गया। मोहल्ले के कुछ लोग आग बुझाने में लग गए तो कुछ लोग सिर्फ देख रहे थे। उसी घर में एक छोटी सी चिड़िया का घोंसला भी था। चिड़िया अपनी चोंच में थोड़ा पानी लाती और आग के ऊपर डाल देती, लेकिन आग बुझ ही नहीं रही थी। लेकिन चिड़िया भी रुक ही नहीं रही थी। वो बस अपनी चोंच में पानी भरकर लाती और आग में डाल देती। चिड़िया को बार बार मेहनत करते देख कौवा उसको देखकर हंसने लगा और बोला, चिड़िया तू पागल है क्या? तुझे क्या लगता है ये घर देख इतना बड़ा है और तेरी चोंच इतनी छोटी है, तुझे क्या लगता है तेरे बुझाने से ये आग बुझ जाएगी? चिड़िया ने कहा, हाँ मैं जानती हूँ कि मेरे बुझाने से ये आग नहीं बुझेगी, लेकिन जब भी इस आग के बारे में बात होगी तब मेरा नाम आग बुझाने वालों में होगा और तेरा नाम तमाशा देखने वालों में होगा। सीख, इस कहानी से क्या सीख मिलती है? हमारी ज़िंदगी में भी ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जिनको हमारी सक्सेस बुरी लगती है। वो हमेशा हमारे अंदर कोई ना कोई कमी निकालते रहते हैं और अगर हमसे कोई छोटी सी भी गलती हो जाए तो उसका तमाशा बना देते हैं। इसलिए हमेशा ऐसे लोगों से दूर रहना ही बेहतर होता है।